नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। आयुर्वेद की चिकित्सा पद्धति में कुछ ऐसे सरल उपाय हैं जिससे बहुत सारे असाध्य रोगों का इलाज हो सकता है। आज मैं आपको दो, तीन या चार तरीके की बीमारियों का इलाज इस वीडियो में देने वाली हूँ। बैक टू बैक आपको रेमेडीज़ मिलेंगी इसमें और इतनी सिंपल रेमेडीज़ मैं समझ सकती हूँ, लॉकडाउन है, बाहर नहीं जा सकते हैं आप लोग, कई चीज़ें ऐसी हैं जो आप बाहर से नहीं खरीद सकते, तो मैंने पूरी कोशिश करी है कि जो भी रेमेडीज़ मैं आपको बताऊं वो सब आपके घर में उपलब्ध हो, कोई भी चीज़ आपको बाहर से नहीं खरीदने पड़ी और ज़्यादा मतलब ज़्यादा ढूंढना ना पड़े आपको। इसलिए अच्छा, सबसे पहली रेमेडी जो है वो निमोनिया की है, क्योंकि इस वक्त निमोनिया का टाइम चल रहा है। निमोनिया बहुत सारे लोगों को हो रहा है, ज्वर हो रहा है, बुखार हो रहा है। तो अगर किसी को निमोनिया हो जाता है तो आपको क्या इस्तेमाल करना है रेमेडी, उसके लिए आपको चाहिए पाँच काली मिर्च, आपको चाहिए पाँच काली मिर्च, दो लौंग, एक चुटकी हींग और पाँच पत्ते तुलसी के। इन सब को आप पीस लीजिए, पीस करके इनका रस निकाल लीजिए। इसका रस जो है आपको शहद में मिला करके दिन में दो बार चटाना है पेशेंट को। चटाने के बाद पानी मत दीजिएगा थोड़े टाइम के लिए, वो अंदर तक जाए, उसके बाद थोड़ा सा गुनगुना पानी आप पेशेंट को दे सकते हैं। ये करने से दो से तीन दिन के अंदर जो है वो ज्वर में बहुत ज़्यादा सुधार आएगा और निमोनिया में फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, छोटे बच्चों में अगर कफ जमा हुआ है, उसको छाती में बहुत ज़्यादा कफ है, तो छोटे बच्चों के लिए एक बहुत ही सरल उपाय है। थोड़े से पानी के अंदर एक चुटकी हींग डाल करके उसको मिला लीजिए अच्छी तरह से, मिला करके उस बच्चे को पिला दीजिए, उसका जो कफ है वो छाती से बाहर आ जाएगा। और बहुत असरदार उपाय है ये, हमारे बहुत एक्सपीरियंस्ड वैद्य लोगों का बताया हुआ है। तो इसको अपने डाइट में, अपनी लाइफ में किसी को अगर प्रॉब्लम है तो उसको ज़रूर ट्राई करवाइए, ये बहुत इफ़ेक्टिव रेसिपी है। दोस्तों, अगर किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, छाती में बहुत ज़्यादा जकड़न है, तो ऐसे लोगों को तेज पत्ते का पाउडर बना के रख लेना चाहिए। उसको अदरक के जूस के साथ अगर आप देते हैं पेशेंट को अल्प मात्रा में, तो सांस लेने में काफ़ी अच्छा होगा, सांस आसानी से ले पाएगा और जकड़न जो है छाती की वो ख़त्म हो जाएगी। ये रेमेडी बहुत आसान है और हर कोई इस्तेमाल कर सकता है। एक और उपाय है, तीन चम्मच मेथी दाना एक ग्लास पानी में उबाल करके पेशेंट को पिलाइए, उससे भी उसको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। ये रेमेडी दिन में तीन बार पिलाना है आपको, पेशेंट को दिन में तीन बार दीजिएगा पीने के लिए, उससे उसको बहुत ज़्यादा उसकी सेहत में आपको सुधार दिखाई देगा। इसके अलावा अरंडी के तेल में नींबू डाल करके मालिश करिए छाती पर, लगाइए, उससे जो है उससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगर किसी को भी चर्म रोग से की कोई शिकायत है, किसी भी तरह का स्किन इन्फेक्शन है, स्किन से रिलेटेड कोई डिजीज़ है, तो एक बहुत ही इफ़ेक्टिव रेसिपी हमारे गोविंद भाई जी ने मेरे साथ शेयर किया है और इन्होंने इस्तेमाल किया उस महिला पे, उनको बहुत अच्छा असर आया है। मैं आपको बता देती हूँ ये रेसिपी, आप लोग भी किसी को अगर ऐसी तकलीफ़ है, मैं फ़ोटो भी दिखा रही हूँ स्क्रीन पर कि किस तरह की प्रॉब्लम थी उनकी और कैसे वो ठीक हुई हैं। विद रेमेडी का पूरा स्क्रीनशॉट लिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो चलिए हम रेमेडी के ऊपर सीधे चलते हैं। इसके लिए आपको लेना है 12 से 13 चम्मच नारियल का तेल, घी में घी में एक चम्मच भुना हुआ सुहागा, भुना हुआ फिटकिरी, शुद्ध गंधक, भीमसेनी कपूर मिलाकर रखें। दिन में कई बार लगाएं। एक दो उंगली से हल्का उसको चाट भी सकते हैं, उसको थोड़ा सा डुबो करके एक दो उंगली से चाट भी लीजिए। इसके अलावा आपको करना है रात में त्रिफला आधा चम्मच, दो तीन चुटकी हल्दी के साथ एक ग्लास पानी में भिगोकर सुबह छानकर उसे पिए। इसी तरह सवेरे भिगो के रख दें और उसको रात को पिएं। अच्छा, इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको कि ये औषधि सिर्फ बड़ों के लिए, बच्चों के लिए नहीं है। और अगर ठंडी में आप इस औषधि को ले रहे हैं तो इसमें आपको सौंठ मिला देना है। सौंठ मिलाकर इसको उबाल लीजिए और उस पानी को पीजिए। ये रेमेडी इस्तेमाल की हुई है, प्रूवन है, इसीलिए इस चैनल पर है। मैं चाहती हूँ अगर आप में से किसी को ये तकलीफ़ है या आस पड़ोस में किसी को है, आप किसी को जानते हैं या अपने पास ही लिख के रख लीजिए, किसी को अगर तकलीफ़ कभी हो भविष्य में तो आप उसकी मदद कर सकें। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ छोटे-छोटे क्लिप बनाऊंगी, बस छोटी-छोटी वीडियो बनाऊंगी ताकि बहुत लंबी ना हो, आप लोग पूरी वीडियो देख लें। आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और धमाकेदार रेसिपी लेकर के। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखिए। Take care, love you all and good bye.